लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और प्रेल आइकन को प्रेस करें जो भी इशारा किया कुछ पल्ले नहीं पड़ा इंहें बतादो कि ये स्रिफ गुलदस्ता नहीं है ये क्या आपकी गाड़ी की चाबी इसमें फस गईगी अरे-अरे फसी नहीं है सार हमने उसमें रखा आपके बेटे का गिफ्ट है क्या गाड़ी गाड़ी कम से कम पांच लाग की तो होगी ही बताओ इने अरे सर जी डेड़ सो रुपे की गुलदस्ते में पांच लाग की गाड़ी आपकी बेटी को देना शान की खिलाफ है जरा उधर तो देखिए नहीं नवेले चमचमाती है सुवी वो भी सेवन सीटर यह सही देखे जब मैं जज था तब अपने फैसलों के बदले एक पें तक गिफ्ट में नहीं लेता था अहां क्या सर पेंपेंसल रबर्बर शापन यह सब स्टेशनरी तो आपको सरकार की तरफ से मिलती ही थी इसका उस चाहे छोटी हो या बड़ी एक बार लेने के आदत पढ़ गई तो वो हर किसमें गिफ्ट पाने की उम्मिद करता रहेगा पापा इसलिए पोई गिफ्ट नहीं पापा इंसे फीस तक नहीं ले रहा था तो गिफ्ट कैसे ले सकता हूं भला आपके संसकार मेरे रगों में द इसको जीता और करोडों कमाए हैं लेकिन मैं एक रूपया भी आनलाइन नहीं लूँगा यही का ना यह सब तो मुझे याद नहीं तो याद दिलाओं तो एसे तोफे दे कर हमें लालाच क्यू दे रहे हो ठीक है फिर वापस लें लोग है तो सेक्शन 502 नहीं लग जाएग सर क्या आपके लिए नहीं है सर यह तो हमारी खुशे के खाती नहीं सर अच्छा ठीक है आपका दिल रखने के लिए ले लेता हूं लेकिन अगली बार से वह सुने सिर्फ फीज देंगे हर एक चीज हम कागस पर लिखवा लेंगे हम उस पर अंगूटा लगाएंगे और फि पीबान लीजिए और यह छोटा सा गिफ्ट कबूल कर लीजिए ले लीजिए लीजे बच्चे खुश हो जाएंगे और एक मोर ने पंक खोले पुश्पक विवन नाम के डेली सोप में एपिसोड नमबर 6932 रोल कैमरा एक्शन ओडर ओडर सार यह मेरा निकमा पहले अपना म मास पहनो तुम माफ कीजीगा सर एक बाफ होकर अपने बेटे से सबरताफ करतो यह शरम नहीं आती अरे बोलो पुतले की तरह ऐसे खड़े क्यों कुछ बोलो मैं बताती हूँ यो आनर लॉयर जहांसी? लॉयर जहांसी क्या इस केस को आप खुर लड़ने वाली है? मैं यहां सिर्फ यह केस लड़ने नहीं आई हूँ मैं इस बुढ़े बाप के दिल का दर्द सुनाने आई हूँ इनके क्यारेक्टर में घुश कर इनकी एक्जाक फीलिंग्स बताने आई हूँ और इसके साथ सारी बाते बताऊंगी क्या मैं बैट कर सुन सकता हूँ येस प्लीज प्रोसीड आप लोग बैट जाये सर जी माना की हम लोग छोटी सी दुकान चलाते हैं बड़ी महनत से अपने बेटे को लॉयर बनाया चाहते थे अच्छा काम करे समाज की सेवा करके अपना नाम कमाए सिर्फ महनताना ले नहीं चाहता इसकी काली कमाय का हिस्सा ही आई घट्या आदमी मुझे बाप बुलाए ये गोर से सुन ले मुझे इससे तलाक दिलवाए ये बाप और बेटे में तलाक क्या मजाग चल रहा है अभी दिलवाए अभी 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 लगता है अपना डायलोग भूल गई सर अब बताता हूं मैंडब ये बाप और बेटे के निष्टे को अभी ख़तम किया जाए मेरे मने के बाद मेरी लाश को हाथ तक ना लगाए अभी आपको मरने में टाइम है तो जल्दबाजी क्यों नहीं यॉर आउनर नहीं यॉर आउनर मुझे इस कोट में हार्ट अट अट अग जैसे आप अपना फैसा चुनाएंगी मैं अब जाए आप सब लोग ताली बजा दीजिए जिस तरह से मैडम में हाट अटक की आक्टिंग की है आप लोगा ताली बजाने का पूरा आथ बनता है वाट आप पर्फॉरमेंस सिस्टर नारियल में पाने पीजिए सूपर सूप मैडम आपका ये किरदार इंडियन ओर्डस के दिलों में बस आ रहेगा इसलिए तुन्हें मेरा रोल खटम कर दिया मैं एक राइटर रूमेकर भी क्या सकता हूं उन्होंने का इसलिए मुझे काटना पड़ा हा तो तो काटेगा ही हर किसी का काटने के लिए 24 गंटे बैठा रहे चलिए सर वो तो यहीं आ रही है चार बार लेटा ला चुका है इसको निकालने का आने दे कोई फड़क नहीं पड़ता एह प्रेडियूसर यह सब क्या है यह हजार 932 कर चुकी है तस साल की अक्टिंग की सफर जो 15 साल की उमर में चुरू हुई सब इन्हें लॉयर जह के नाम से पैचानते इतने बड़े किरदार को तुम अचानक मार कैसे सकते हो यह एपिसोड देखकर ओडियंस रोएगी या नहीं मेरे किरदार को मरता देखकर और ते खाना कैसे बनाएगी वो घर पर शांती से रह पाएगी तो ना रहे मुझे क्यों सोचना है करोना के चल बात मत कर बड़ा जोला लड़े तु लड़कियों के लंगा काट रूंगी बनाता है वड़ी 420 चड़िया कहीं का तुम लोग इन उटंकी बहुत हैलिया मैंने जूले लाल की कसम तुम लोगो शो से निकाल रहा हूं मैं तुम तीनों को पेड़ू तले मुसल रहा हूं तुम गाउँ अपने बस में लोटोगे ठीक है बाबा जाके बस्तें में बैठो में फिग भीजिवाता हूं किसको अब टिंग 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 फॉर्टी एट फ्रेम में स्लो मो में बहुत अच्छे से धमकी दी और इंट्री मारी अब इसमें मेरा क्या काम है हार्ट इटैक का बहाना बनाकर मेरा क्यारेक्टर खतम करने के लिए उस राइटर के खिलाफ केस दर्श क कर दिया इसलिए आप केस करना चाहती है यही ना आपने मेरी मैडम के बाद को बिल्कुल साही समझा है सच बताइए कभी किसी भी लॉयर के जिंदगी में आज तक ऐसा यूनिक केस नहीं मिला होगा ना उसे मुझे पता था मैडम ने पहले ही दिया था हमें मैडम इन्हें बत जान बूच कर मेरे किरदार को मारने के लिए और मुझे से मेरा काम और रोजगार चीने के लिए IPC 500 के तहत मानसिक और शारिरिक प्रतार्ण ना मादम, एक मिनिट, एक मिनिट, ये कैसे हो सकता है, कानून की सारी धाराय तो आपके दिमागे आइकोट में चपी हुई है, लॉयर के किरदार के लिए इन्होंने लॉकिया, हाँ, शेज बी एलल बी, अहा, आ येस, वाँ, अगर डॉक्टर का करेक्टर मिला तो, मेबी एस, प मैम, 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 I'm sorry, मेरा वो मतलब नहीं था, गलत मत समझना, मैं आपकी बात अच्छे से समझ गया, आप जो केस लेकर यहां ये ना, उसे कोई भी लोयर अपने हाथ में नहीं लेगा, मेरी सला मानिए, आप अपना केस खुद लड़िए, कोई रिपिट टालिकास नहीं, के वायर जाउड हो, जाइए, जाइए, ज जाइए, आईए, जाईद्हेण ये वायर जाँजाँ, जाइए, जाइए, मुड़ के चानंटगे जाऊड के घूड़ पर आती करो готов। इस डाइरेक्टर प्रेड्यूसर की जोड़ी ने दस साल से पब्लिक की चहीती किर्दार का कतल किया है अच्छा तो जब मर्डर हुआ तब पुलिस क्या कर रही थी यहां था की फायर की कॉपी भी नहीं है मिलेगी भी नहीं क्योंकि धरजी नहीं की पुलिस की पुड़ी टीम को भी भेज़ देगी नहीं मैडम जी तो भी कोई सुड़ाग नहीं मिलने वाला सुड़े फखीली क्यों पूलिस डॉक्टर आई एस इंजुनियर्स ऐसे सेगड़ों को मोत के घाट उतारा है और इस तरह छोड़ लाइन चिंदी चोरों के पीछे क्यों पढ़ा है वो क्यों खसी तेंगे वो सब तो छोटे मोटे अक्टर से ना उनकी तुल्ला जहांसी से बात गाए मैडम आपने मुझे टीवी पर नहीं देखा मैडम लगता है आपको ब्रीफ ठीक से नहीं मिला इनकी शिकायत ह शो में मा डाला तो तुम केस लड़ने आ गई अफकोर्स लगता है डेली सौप के बारे में आपको ज्यादा पता नहीं जैसे मैडम अंदर आई आपको सलाम ठोकना चाहिए था अरे आप मैडम के बारे में जानती क्या है जान जाएंगी तो समझ जाएंगी तो समझ जाण जासी जीतेगी हमेशा जीतेगी देखा मैडम मेरी फैन फॉलोइंग कोई चोटा मोटा किरदार नहीं था फिर भी इन शैतानों ने मेरे किरदार को खतम किया इन्हें तो पांच महीनों की जेल होनी चाहिए और रुको जरा सजा सुनाने का काम मेरा है मैं कर लो हम प्रोसीड क कीजिए कीजिए कोट शूट के लिए देते हैं क्या कितना रेंट होगा इसका उनी से पूछे बता देंगी एक निहायती बेसलेस केस को इस को इस कोट में लाने के लिए और इस पवित्र नियायलय को शूटिंग की जगा पर तबदील करने की जुर्रत करने के लिए कुमार और केस लड़ने की इजाज़त मिलेगी साथ ही कोट में इनके एसिस्टेंस के रवईये को देखते हुए दस दिन की सजा काफी नहीं है इसलिए इन्हें एक महीने के लिए जेल की कड़ी सजा सुनाई जाती है लॉयर जासी आप हार मत मानना हम न्यूज में डिबेट करेंगे हाई कोट से सुपरिंग कोट में चीतेंगी ज़रूरत नहीं जिस जज ने मुझे पूरे कोट में सब के सामने नीचा दिखाया मैं उन्हीं के सामने ऐसी दलीले दूंगी कि वो खुद कहेगी कि लॉयर जासी मुझे तुम पर गर्व है क्या मुझे एक सेलफी मिलेगी और यह ज़रूर होगा आपकी जुनियर बन और सीन आपकी कांट्रोल में तुम जैसी लड़की को जुनियर रखर मैं अपने करियर को खत्र में नहीं डाल सकता देखो मैं किसी बड़े प्रोडुसर से बाद करके उनकी वेब सीरी में तुम्हें ग्लैमरोस रोल दिला सकता हूं मैं तुम्हें नहीं जहिल सकता अई हर हाल में मुझे आप ही को जॉइन करना है जॉइन करना है जॉइन करना है मेरी तो निकल पड़ी गाड़ी निकाल